नमस्कार दोस्तों विद्धर 24 दा निवर्स और लर्निंग में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में 2 जनवरी 2023 से लेटीड करेंट अफेर के बारे में पढ़ेंगे जो कि आपके आने वाले एक्जाम्स के लिए काफी फायदे मन रहेंगे तो चलिए बढ़ते हैं आग हमारा दूसरा पसंद है रेल्वे बोर्ड के नए अध्यक्ष OCEO के रूप में किसे नियूप क्या गया है तो इसका सही आंसर है D अनील कुमार लाहोटी तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा तीश्रा पसंद है बारत के किस राज्ये में पश्यों के लिए पहली IVF इकाई शुरू हुई तो इसका सही आंसर है D गुजरात तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा फोट पसंद है बारत और किस देश ने दोनों जेशों के बीच रक्षा और से ने सही योग सही वीविन चेतरों में कैई समझोतों पर हश्ताक्षर किये हैं तो इसका सही आंसर है A Cyprus तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा पांचवा पसंद है बारत ने एक जनवरी 2023 से कितने वश्यों के लिए वासेनार वियवस्ता के पून आदिवेशन की अध्यक्सता ग्रैन की है तो इसका सही आंसर है A एक वश्य तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा चटा पसंद है सीमा सुरक्षावल B.S.F. के महानी देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो इसका सही आंसर है B सुजाईलाल थावसेन तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा साथवा पसंद है पर्वानु उज्या नियामक बोर्ड A.E.R.B. के अध्यक्षे रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो इसका सही आंसर है E दिनेश कुमार शुकला तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा आटवा पसंद है हाली में भारती राष्टे राजमाग प्रादिकरन N.H.A.I. के अध्यक्षे रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो इसका सही आंसर है D. शंतोस कुमार यादव तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा नुवा पसंद है हाली में भारत सरकार ने किस राज्जे के एक विद्रोई समुक के साथ यूद विराम के समझोते पर हश्ताक्षा किये हैं तो इसका सही आंसर है C. मनिपूर। तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा दस्वा पसंद है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो और हैलफूल लगी हो तो हमारी वीडियो को ज़्यादध से ज़्यादध लाइक और शेयर करें और जिन दोस्तों ने हमारी यूट्उब चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है वो अभी सबस्क्राइब करें थेंक्स पोर वचिए